Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
इस वीडियो में केमिस्ट्री के सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इन सिंपल लैंग्वेज, साथ साथ एक्स्ट्रा पॉइंट भी डिस्कस करेंगे ताकि ट्वेल्थ एग्जामिनेशन में हेल्प हो और क्लास ट्वेल्थ के बाद आप जो भी एग्जामिनेशन देने वाले हैं कॉम्पिटिटिव या एंट्रेंस एग्जामिनेशन, उसमें ये हेल्प करेगा। हमने इसके ऑब्जेक्टिव सॉल्यूशन पहले से ही अपलोड कर रखे हैं, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। और प्रीवियस सिक्स इयर्स के question physics, chemistry and mathematics, उसका भी सॉल्यूशन ऑलरेडी अपलोड है, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ जाके आप देख सकते हैं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। तो चलिए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पे शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस है वन से लेके ट्वेंटी तक, जिसमें से आपको कोई टेन क्वेश्चन ही करने थे, हर एक क्वेश्चन के टू मार्क्स हैं। तो हम यहाँ पे टोटल क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ट्वेंटी तक। तो पहला क्वेश्चन है, फिनॉल अल्कोहल से ज़्यादा अम्लीय क्यों है, यानी फिनॉल मोर एसिडिक है अल्कोहल से क्यों? तो इसके दो रीज़न हैं, हम दोनों रीज़न डिस्कस करेंगे, मगर आपको किसी एक रीज़न का ही आंसर देना है। पहले इसका हम स्ट्रक्चर बनाएंगे। अल्कोहल का क्या हो जाएगा, एल्काइल ग्रुप, उसमें OH लगा देंगे। तो एल्काइल ग्रुप एक रिलीजिंग ग्रुप होता है, तो ये क्या करेगा, OH के तरफ इलेक्ट्रॉन रिलीज़ करेगा। रिलीज़ करने के कारण यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन पे निगेटिव चार्ज आ जाएगा, यानी ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी। उसके बाद ऑक्सीजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होने के कारण OH की ओवरऑल पोलैरिटी घट जाएगी, जिसके कारण क्या होगा, H प्लस आयन बहुत मुश्किल से निकलेगा। तो आप जानते होंगे जहाँ से H प्लस आयन मुश्किल से निकलता है वो लेस एसिडिक होता है। तो ये हो गया एल्काइल अल्कोहल का रीज़न, तो ये कम एसिडिक हो गया। फिनॉल के स्ट्रक्चर की बात करें तो फिनॉल का स्ट्रक्चर इस टाइप का होता है, यहाँ पे OH होगा, यहाँ पे लोन पेयर है, यहाँ पे लोन पेयर है ऑक्सीजन पे। तो यहाँ पे रिवर्स प्रोसेस होगा, OH के साथ जो फिनॉल ग्रुप जुड़ा हुआ है ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम करता है। तो ये फिनॉल के पास यहाँ पे जो कार्बन है S P two hybridised carbon है, तो ये क्या करेगा, ऑक्सीजन का लोन पेयर अपनी तरफ लेगा, जिसके कारण क्या होगा, चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन होने के कारण ये रेजोनेंस शो करेगा। तो यहाँ पे रेजोनेंस शो करने के कारण ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आएगा, जिसके कारण ये क्या होगा, मोर एसिडिक होगा। एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हम यहाँ पे बना देते हैं। तो ये लोन पेयर जो है यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा और ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ पे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा। यहाँ पे ओ एच, एक लोन पेयर ये रहा, एक लोन पेयर ट्रांसफ़र हो गया तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा और ये बॉन्ड ब्रेक हुआ है तो यहाँ निगेटिव आएगा, ये बॉन्ड ऐसे ही रहेगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ऑक्सीजन पे पॉजिटिव चार्ज है और ये स्ट्रक्चर जो है रेजोनेंस में जा रहा है। फिर आप फर्दर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएंगे, बॉन्ड यहाँ पे बनेगा। फाइनली आपका जो बनेगा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर वो बन जाएगा, अल्टरनेट डबल बॉन्ड आ जाएगा। जो पहला स्ट्रक्चर था वैसा ही स्ट्रक्चर आएगा। लास्ट में ओ एच, इस पे क्या होगा, लोन पेयर, तो यहाँ पे बॉन्ड शिफ्ट करेगा, फिर यहाँ पे करेगा, फिर यहाँ पे कर जाएगा। रेजोनेंस शो करने के कारण फिनॉल मोर एसिडिक है अल्कोहल से। तो ये हो गया electron releasing and withdrawing group के बेसिस पे। दूसरा रीजन है एल्कोक्साइड एंड फेनोक्साइड आयन के बेसिस पे। तो अल्कोहल को अगर हम आयन में ब्रेक करें तो इस तरह से ब्रेक होगा, ये रिवर्स होता है रिएक्शन, आर ओ माइनस हो जाएगा, एच प्लस आ जाएगा। तो इसको कहते हैं एल्कोक्साइड आयन। तो एल्कोक्साइड आयन में अगर देखें तो ऑक्सीजन पे जो निगेटिव चार्ज है ये लोकलाइज्ड है, यानी एक ही जगह पे लोकेट करेगा, यहाँ से कहीं ट्रांसफ़र नहीं हो सकता। लोकलाइज्ड चार्ज होने के कारण ऑक्सीजन पे ये लेस एसिडिक है। फिर अगर फेनोक्साइड आयन की बात करें, फिनॉल को जब आयन में ब्रेक करेंगे तो फेनोक्साइड आयन बनेगा, ये भी रिवर्स रिएक्शन होता है।
O minus H plus. तो ये फेनोक्साइड आयन है। फेनोक्साइड आयन में फेनोक्साइड आयन में ऑक्सीजन पे जो निगेटिव चार्ज है वो डीलोकलाइज्ड होगा। डीलोकलाइज्ड कहने का मतलब क्या, ये निगेटिव चार्ज यहाँ पे लोकेट नहीं करेगा, रेजोनेंस के थ्रू ये ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे लोकेट करेगा, जिससे कारण क्या होगा, इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी और मोर एसिडिक होगा। अगर इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएं तो यहाँ पे एक लोन पेयर है, यहाँ पे एक लोन पेयर है, एक यहाँ पे लोन पेयर है। तो ये वाला लोन पेयर क्या होगा, यहाँ ट्रांसफ़र होगा इस बॉन्ड के पास, फिर ये बॉन्ड ब्रेक होगा तो निगेटिव चार्ज यहाँ पे आएगा, यहाँ पे बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। तो पहला रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, यहाँ पे ऑक्सीजन दो लोन पेयर बचेंगे, फिर ये बॉन्ड ये बॉन्ड ब्रेक हुआ है तो ये निगेटिव चार्ज आएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड होगा, फिर यहाँ पे डबल बॉन्ड होगा, फिर क्या होगा, ये ट्रांसफ़र होगा यहाँ पे निगेटिव चार्ज, फिर ये बॉन्ड ब्रेक होगा, यहाँ आएगा निगेटिव चार्ज, तो ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाएगा। यहाँ पे लोन पेयर, यहाँ पे लोन पेयर। अब यहाँ पे क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड, फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, निगेटिव चार्ज, ये बॉन्ड बचा। तो आप देख रहे हैं, तो पहले निगेटिव चार्ज यहाँ लोकेट कर रहा था, अब यहाँ से डीलोकलाइज हो गया ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पे। तो डीलोकलाइजेशन की वजह से ये रेजोनेंस शो करता है, जिसके कारण ये मोर स्टेबल होता है। तो मोर स्टेबल होने के कारण ये मोर एसिडिक है। नेक्स्ट है, लिथियम बीसीसी रवा बनाती है। लिथियम की परमाणु त्रिज्या का गणना करें, जबकि लिथियम की इकाई सेल यानी यूनिट सेल का किनारा तीन सौ इक्यावन पिकोमीटर है। तो हमें एटॉमिक रेडियस ऑफ लिथियम निकालना है। लिथियम कौन सा क्रिस्टल फॉर्म करता है, बीसीसी क्रिस्टल। तो आप सॉलिड स्टेट में पढ़े होंगे, जब बीसीसी क्रिस्टल फॉर्म करता है तो उस केस में एटॉमिक रेडियस क्या होता है, R equal to Root under three by four into edge length. तो एज लेंथ यहाँ पे कितना दिया हुआ है, थ्री फिफ्टी वन पिकोमीटर। तो यहाँ पे पुट करेंगे root under three by four into three fifty one picometre. तो अगर इसको फोर से डिवाइड देते हैं और रूट थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आपका लगभग आता है। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में भी पूछे गए हैं, तो इसका आंसर लगभग आता है वन फिफ्टी टू पिकोमीटर। पिकोमीटर यहाँ पे इसलिए है क्योंकि एटम का रेडियस बहुत छोटा होता है। तो ये आपका आंसर होगा। नेक्स्ट है, संचायक बैटरी से आप क्या समझते हैं, यानी सेकेंडरी सेल के बारे में पूछा है क्या होता है। तो आप इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़े होंगे, ये रिचार्जेबल बैटरी होता है या स्टोरेज बैटरी भी कहते हैं। दूसरा पॉइंट है, इसको रिचार्ज कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट है, रिचार्ज करने की वजह से इसमें रिवर्स रिएक्शन होता है, तो इसमें सेल रिएक्शन रिवर्सिबल होगा, रिवर्सिबल होता है। चौथा पॉइंट है, ये गैल्वेनिक या वोल्टेइक सेल जैसा एक्ट करेगा ड्यूरिंग डिस्चार्ज, यानी जब ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहा हो किसी भी डिवाइस में, फिर ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल जैसा एक्ट करता है जब इसको चार्ज करते हैं, यानी करंट जब कंज्यूम करते हैं। पांचवा पॉइंट है, it can be used again and again, इसको एक से ज़्यादा बार भी यूज़ किया जा सकता है। अगर इसके एग्जांपल देखें तो लेड स्टोरेज बैटरी होता है, फिर दूसरा है फिर दूसरा है निकेल कैडमियम बैटरी, ये भी सेकेंडरी सेल में ही आता है। फिर तीसरा है lithium ion cell, ion cell. तो ये कुछ सेकेंडरी सेल के एग्जाम्पल हैं। तो हमने कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट यहाँ पे बताए हैं जो आपको ध्यान रखना है। अगर इसके यूजेस की बात करें, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में यूज़ करते हैं, अब इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट में क्या आ जाएगा, स्मार्टफोन भी आ जाएंगे, डिजिटल कैमरा हो गया, लैपटॉप्स हो गए एंड ऑटोमोबाइल में भी यूज़ करते हैं। तो ये कुछ इसके पॉइंट्स थे जो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है निम्न तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखे, यानी वैनेडियम एंड जिंक का हमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है। तो ये दोनों देख रहे हैं एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट है, यानी डी ब्लॉक का एलिमेंट है। तो वैनेडियम का दिया हुआ एटॉमिक नंबर 23, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जानते होंगे आप, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, यहाँ तक ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन्स पूरे हो गए। अब हमें तीन और लाने हैं, ट्वेंटी थ्री बनाना है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, डी ऑर्बिटल आएगा, थ्री डी थ्री आएगा, मगर ये गलत होगा लिखना, इसको हम अरेंज करके कहाँ लिखेंगे, फोर एस के जगह पे, और फोर एस को यहाँ लिखेंगे। तो ये हो गया सिंपल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अगर नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से लिखें तो क्या हो जाएगा, आर्गन का होता है एटॉमिक नंबर अठारह, तो आपका अठारह इलेक्ट्रॉन यहाँ तक पुर जाएगा थ्री पी सिक्स तक। ये ऑर्बिटल को हम यहाँ पे लिखेंगे three D three four S two. ये आपको ऑर्डर ध्यान रखना है, थ्री डी को पहले रखना है, फोर एस को बाद में। फिर अगर जिंक की बात करें तो सिंपल कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. अब यहाँ तक कितने हो गए, अठारह हो गए। फोर एस टू आएगा, इसको हमें बाद में रखना है। फिर थ्री डी टेन आएगा, तो थ्री डी टेन को पहले रखेंगे, उसके बाद फोर एस टू। तो ये टोटल कितने हो गए, थर्टी इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अगर इसको नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से लिखें तो क्या हो जाएगा, आर्गन का यहाँ तक होता है एटीन एटॉमिक नंबर, तो आर्गन, फिर क्या बचेगा, three D ten four S two, इसको लिख देंगे। तो हमने यहाँ पे दोनों लिखा है, एक simple configuration and noble gas configuration. Next है हैलोजन परिवार के कौन-कौन सदस्य हैं, यानी हैलोजन फैमिली के मेंबर्स को लिखना है।
तो हेलोजन फैमिली कहते हैं ग्रुप 17 एलिमेंट्स को। तो, तो हमने पीरियोडिक टेबल के elements S block, P block, D block and F block elements को कैसे याद रखें ट्रिक के साथ। तो हेलोजन ग्रुप के एलिमेंट्स को एक स्टोरी से हम याद रख सकते हैं। Day to day call date क्या होता है, बढ़ता जा रहा है। तो इस पर हम एक स्टोरी बनाएंगे। फ़ोन यानी फ्लोरीन, कॉल, बड़ी, बी आर और आई। इसके लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं बड़ी एट रेट सेवनटीन रुपीज़। ये सेवनटीन से हो जाएगा ग्रुप सेवनटीन और ये एलिमेंट्स हो गए। फ़ोन कॉल बड़ी at rate seventeen rupees. Fluorine, chlorine, bromine, iodine and astatine halogen family के एलिमेंट्स है। नेक्स्ट है कास्टिक सोडा के फोर ग्राम अणुभार। कास्टिक सोडा कहते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड को, एन ए ओ एच को जल में घोलकर दो सौ क्यूबिक सेंटीमीटर विलयन बनाया गया। विलयन की मोलरता ज्ञात कीजिए। यानी फोर ग्राम कॉस्टिक सोडा को वाटर में डिज़ोल्व किया गया, तो डिज़ोल्व करने के बाद जो सॉल्यूशन बना उसका वॉल्यूम दिया हुआ है टू हंड्रेड क्यूबिक सेंटीमीटर। तो हमें मोलरिटी फाइंड करना है। तो आप जानते होंगे मोलरिटी ऑफ सॉल्यूशन क्या होता है, number of mole of solute, यानी जिसको डिज़ोल्व किया गया। तो यहाँ पे सॉल्यूट क्या है, कॉस्टिक सोडा। तो dissolve in one litre of solution, one litre हमें लेना है। यहाँ पे क्यूबिक सेंटीमीटर दिया हुआ, तो इसको हमें लीटर में चेंज करना होगा। तो मोलरिटी ऑफ सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, M equal to number of mole of solute by one litre of solution. One litre लेना है। तो यहाँ पे सॉल्यूट क्या है, कॉस्टिक सोडा। तो नंबर ऑफ मोल आप कैसे निकालेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, given mass by molecular mass forty by क्या हो जाएगा, वन लीटर ऑफ सॉल्यूशन। तो यहाँ पे जो वॉल्यूम दिया हुआ है टू हंड्रेड क्यूबिक सेंटीमीटर, तो क्यूबिक सेंटीमीटर को लीटर में चेंज करेंगे। तो आप जानते होंगे one cubic centimetre equal to होता है वन मिलीलीटर। तो टू हंड्रेड क्यूबिक सेंटीमीटर क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड मिलीलीटर। इसको लीटर में चेंज कर लेंगे, यानी थाउजेंड से डिवाइड दे देंगे।
जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, टू से टेन कैंसिल होगा फाइव बार में, यानी वन बाई फाइव आएगा। तो ये क्या आ जाएगा, वन बाई फाइव लीटर आएगा। फिर फोर से फोर कैंसिल, इसको सॉल्व करेंगे क्या हो जाएगा, वन बाई टेन, ये फाइव ऊपर जाएगा। वन बाई टू को हम क्या लिखते हैं, ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो zero point five mole per litre molarity होगा। पी एच थ्री से एन एच थ्री का आबंध कोण बड़ा क्यों है, यानी अमोनिया का बॉन्ड एंगल ग्रेटर है फॉस्फीन से, क्यों? तो इसका रीज़न आप समझेंगे इसका स्ट्रक्चर बनाकर। तो पहले इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे एन एच थ्री का, तो क्या होगा, इस टाइप का होता है, यहाँ पे लोन पेयर है। अगर पी एच थ्री का बनाएं तो इसका भी ऐसे ही होता है, इसके पास भी लोन पेयर है। बॉन्ड एंगल डिपेंड करता है साइज ऑफ सेंट्रल एटम पे, तो साइज जब इंक्रीज करेगा सेंट्रल एटम का तो बॉन्ड एंगल क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो अगर हम अमोनिया की बात करें तो इसमें लोन पेयर है और यहाँ बॉन्ड पेयर है, तो लोन पेयर बॉन्ड पेयर में रिपल्सन होगा, लोन पेयर और बॉन्ड पेयर में रिपल्सन होगा, यानी रिपल्सन होगा यहाँ पे, जिससे कारण क्या होगा, हाइड्रोजन एक दूसरे क्लोज आना चाहेगा। जैसे ही ये बॉन्ड क्लोज आएगा तो इसमें रिपल्सन होगा, रिपल्सन के कारण क्या होगा, ये हाइड्रोजन बॉन्ड जो है फैल जाएगा, bond pair bond pair repulsion increase कर जाएगा। Lone pair bond pair repulsion के कारण ये बॉन्ड क्या आया, एक दूसरे क्लोज आया, क्लोज होने के कारण एक दूसरे में रिपल्सन होगा बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में, तो रिपल्सन होने के कारण क्या होगा, ये बॉन्ड एंगल फैल जाएगा। तो ये बॉन्ड एंगल जो होता है 107 डिग्री का। अगर यहाँ पे लोन पेयर नहीं रहता, ये एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट हम बता रहे हैं, सिर्फ बॉन्ड रहता जैसे मीथेन में होता सी एच फोर में, तो यहाँ पे टेट्राहेड्रल बनता है स्ट्रक्चर जिसका बॉन्ड एंगल होता 109 डिग्री, क्योंकि बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर के रिपल्सन कम होता है lone pair bond pair repulsion से। तो ये याद रखिएगा, एक्स्ट्रा पॉइंट है। अगर पी एच थ्री में देखें तो फॉस्फोरस क्या है, नाइट्रोजन से बड़ा साइज में है, तो इसमें क्या होगा, ये lone pair bond pair repulsion कम होगा, कम होने के कारण ये जो हाइड्रोजन बॉन्ड है ये, ये क्लोज नहीं होगा। जब क्लोज नहीं होगा तो कोई रिपल्सन नहीं होगा इसमें, तो इसी के कारण इसमें जितना एंगल है पहले से वही एंगल रहेगा, यानी 94 डिग्री का बॉन्ड एंगल होता है। बॉन्ड एंगल जो लेते हैं हाइड्रोजन फास्फोरस हाइड्रोजन, यानी एच पी एच। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अम्ल क्षारक अभिक्रिया को पूर्ण कीजिए, यानी यहाँ पे एसिड बेस रिएक्शन दिया हुआ है, इसको हमें कंप्लीट करना है। तो एमीन हाइड्रोक्लोरिक एसिड से रिएक्शन कर रहा है, तो आप एमीन चैप्टर में पढ़े होंगे, एमीन हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है in the presence of nitrous acid H H N O two, तो ये आपको देता है डायजोनियम क्लोराइड। तो कितने कार्बन है यहाँ पे, तीन कार्बन है, तो प्रोपाइल डायजोनियम क्लोराइड दे देगा, यानी C H three C H two C H two N two plus C L C L minus. अगर फिर इसका हाइड्रोलाइसिस करवाएं एच टू ओ के साथ रिएक्शन, तो ये आपको दे देगा तीन कार्बन के अल्कोहल और एन टू बाहर निकल जाएगा, प्लस एच सी एल आपको बाहर मिलेगा। तो ये एक्स्ट्रा हमने बताया है, जब हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो प्रोपाइल अल्कोहल मिलेगा, N two plus H C L मिलेगा। फिर दूसरा है ट्राई इथाइल एमीन, उसको एच सी एल के साथ रिएक्शन करना है। तो थ्री डिग्री एमीन को अगर एच सी एल के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो आपको मिल जाएगा ट्राई इथाइल एन एच प्लस, तो आपको मिलेगा tri ethyl ammonium ion. Next है लैक्टोज के जल अपघटन में कौन सा उत्पाद बनता है, यानी लैक्टोज का जब हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो हमें क्या प्रोडक्ट मिलेगा। तो लैक्टोज को हम हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो गैलेक्टोज एंड ग्लूकोज मिलता है। अगर इसको हम रिएक्शन से समझे तो पहले लैक्टोज का हमें स्ट्रक्चर बनाना होगा। लैक्टोज का स्ट्रक्चर जो होता है रिंग फॉर्म में होता है, इस टाइप से C H two O H यहाँ पे फिर ओ एच जुड़ा रहता है, यहाँ पे भी ओ एच है, फिर यहाँ नीचे साइड रहता है ओ एच, यहाँ से यहाँ जुड़ा रहता है ऑक्सीजन से। सेम इसी रिंग के साथ सिर्फ ओरिएंटेशन जो होता है ओ एच का अलग होता है। यहाँ पे ओ एच जो होगा नीचे साइड होगा, यहाँ भी ओ एच नीचे साइड, यहाँ पे ओ एच होगा ऊपर साइड, फिर यहाँ पे क्या होगा C H two O H. इसको हाइड्रोलाइसिस करवाना है यानी वाटर के साथ रिएक्शन। तो ये क्या होगा, आयन में ब्रेक होगा, H plus O H minus में, और ये बॉन्ड ब्रेक होगा यहाँ से। तो ऑक्सीजन पे क्या आ जाएगा, निगेटिव, और यहाँ पे जो कार्बन आएगा उस पर पॉजिटिव आ जाएगा। तो निगेटिव के साथ H plus जुड़ेगा और पॉजिटिव के साथ निगेटिव जुड़ेगा, तो प्रोडक्ट हो जाएगा। ये रिंग में सिर्फ क्या जोड़ देना है, यहाँ पे ओ एच। ओ एच कहाँ आएगा, ऊपर साइड। यहाँ पे क्या है, सी एच टू ओ एच, ये ओ एच ऊपर साइड था, यहाँ भी ये ओ एच कहाँ है, नीचे है। फिर प्लस ये रिंग को ऐसे लिख देंगे, ये ओ एच यहाँ पे अटैच होगा नीचे साइड, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे होगा C H two O H, O H यहाँ पे नीचे साइड होगा। तो ये जो प्रोडक्ट मिला हमें, एक गैलेक्टोज मिला है, एक ग्लूकोज मिला है। दिक लवण किसे कहते हैं, उदाहरण द्वारा समझाए। यानी डबल सॉल्ट को डिफाइन करना है सूटेबल एग्जाम्पल के साथ।
तो डबल सॉल्ट आप जानते होंगे, यहाँ पे नेम से ही क्लियर है, इसमें दो सॉल्ट आएंगे। जब दो सिंपल सॉल्ट कंबाइन होकर एक रिजल्टिंग सॉल्ट का फॉर्मेशन करते हैं उसको हम डबल सॉल्ट कहते हैं। डबल सॉल्ट की एक प्रॉपर्टी होती है, अगर इसको वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो इसमें जो जो आयन मिले थे वो कंप्लीट डिसोसिएट हो जाएगा, यानी सेपरेट हो जाएगा। तो पहला पॉइंट क्या होगा, ये दो सिंपल सॉल्ट से मिलके बनता है। दूसरा पॉइंट क्या होगा, ये कंप्लीट डिसोसिएट होगा। कंप्लीट डिसोसिएट लिखेंगे यहाँ पे, आफ्टर डिसॉल्विंग इन वाटर। ये एग्जिस्ट करता है सॉलिड स्टेट में, यानी हमेशा ठोस अवस्था में ही पाया जाएगा। तो इसको क्या लिखेंगे, एग्जिस्ट इन सॉलिड स्टेट। अगर डबल सॉल्ट के एग्जाम्पल की बात करें तो पहला आता है पोटास एलम, इसका फॉर्मूला होता है K two S O four A L two S O four thrice dot twenty four water molecule. तो फिर कार्नेलाइट, ये भी डबल सॉल्ट है, K C L M G C L two dot six water molecule, ये कार्नेलाइट है। फिर एक आता है Mohr salt, F E S O four N H four का twice S O four dot six water molecule. एक और प्रॉपर्टी है, जब डबल सॉल्ट को वाटर में डिज़ोल्व करेंगे आयन टेस्ट देगा, जितने भी जितने भी कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट्स हैं वो आयन में ब्रेक हो जाएंगे। जैसे ये मोर सॉल्ट को वाटर में डिज़ोल्व करेंगे तो इसमें जितने भी आयन हैं वो सेपरेट हो जाएंगे। जैसे आयरन है तो ये एफ ई प्लस टू में ब्रेक होगा, एस ओ फोर है S O four minus two ion में ब्रेक होगा। फिर एन एच फोर है तो N H four plus ion में ब्रेक हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी ठोस पर गैस के अधिशोषण को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? यानी सॉलिड सरफेस पे गैस का एड्जॉर्प्शन होने के लिए कौन सा फैक्टर ज़रूरी है? तो पहला फैक्टर है नेचर ऑफ एड्जॉर्बेट, यानी नेचर ऑफ गैस कैसा है, एंड नेचर ऑफ एड्जॉर्बेंट, यानी सॉलिड का नेचर कैसा है। फिर दूसरा फैक्टर है सरफेस एरिया ऑफ एड्जॉर्बेंट, यानी सॉलिड का सरफेस एरिया कैसा है। तो दूसरा हो गया सरफेस एरिया ऑफ एड्जॉर्बेंट यानी सॉलिड। फिर तीसरा है प्रेशर ऑफ एड्जॉर्बेंट, यानी गैस का प्रेशर, यानी जो गैस एड्जॉर्प्शन होगा सॉलिड सरफेस पे उसका प्रेशर कितना है। तो यहाँ पे लिखेंगे प्रेशर ऑफ गैस यानी एड्जॉर्बेट। फिर चौथा फैक्टर टेम्परेचर है। पांचवा फैक्टर है एक्टिवेशन ऑफ एड्जॉर्बेंट यानी एक्टिवेशन ऑफ सॉलिड। नेक्स्ट है मिथाइल एमीन एनिलीन से ज़्यादा क्षारीय है, कारण बताएं। यानी मिथाइल एमीन जो है मोर बेसिक है एनिलीन से, रीज़न दीजिए। तो इसको सिंपल समझेंगे, जैसे हमने पहला क्वेश्चन समझा था अल्कोहल और फेनॉल में, तो यहाँ पे उसका अपोजिट रीज़न है। तो मिथाइल एमीन का यहाँ पे हम स्ट्रक्चर बनाएंगे, क्या होता है C H three N H two. Aniline का अगर बनाए तो क्या होगा, बेंजीन पे एन एच टू लगा देंगे, यहाँ पे लोन पेयर होगा। तो ये देख रहे हैं एमीन के साथ कौन ग्रुप जुड़ा हुआ है, रिलीजिंग ग्रुप। तो रिलीजिंग ग्रुप जुड़ा हुआ है, यहाँ पे लोन पेयर होगा नाइट्रोजन पे। तो रिलीजिंग ग्रुप क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को रिलीज़ करता है। तो इलेक्ट्रॉन को रिलीज़ करेगा तो नाइट्रोजन पे क्या होगा, लोन पेयर की डेंसिटी बढ़ जाएगी। तो आप जानते होंगे जहाँ पे लोन पेयर की डेंसिटी बढ़ती है वो मोर बेसिक होता है। यही कॉन्सेप्ट एनिलीन में देखें तो ये जो बेंजीन रिंग है, बेंजीन रिंग यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जैसा एक्ट करेगा।
इस पे जो कार्बन होगा S P two hybridised carbon होगा। ये क्या करेगा, इसके लोन पेयर को अपनी तरफ ट्रांसफ़र कर लेगा और ये फिर बॉन्ड ब्रेक होगा। इससे क्या हो जाएगा, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर शो करेगा और यहाँ पे लोन पेयर की डेंसिटी कम हो जाएगी। तो लोन पेयर की डेंसिटी कम हुई यानी ये क्या हो गया, लेस बेसिक हो गया। तो अगर इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएं तो इस टाइप से आएगा, निगेटिव, यहाँ लोन पेयर से यहाँ लोन पेयर हमने यहाँ पे ट्रांसफ़र किया है तो यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएगा, एन एच टू नाइट्रोजन पे प्लस आ जाएगा, फिर यहाँ पे क्या है डबल बॉन्ड, फिर यहाँ पे डबल बॉन्ड है, ऐसे ही ये निगेटिव इस कार्बन के पास ट्रांसफ़र होगा, फिर ये बॉन्ड ब्रेक होगा। इसी तरह रेजोनेंस शो करेगा। शो करने के कारण लोन पेयर की डेंसिटी कम हो जाती है, तो लोन पेयर की डेंसिटी जहाँ कम हुई ये लेस बेसिक हो गया। जस्ट ये फेनॉल का अपोजिट कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट है, संक्रमण तत्वों में परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था क्यों होती है, यानी ट्रांजिशन एलिमेंट्स में वेरिएबल ऑक्सीडेशन क्यों होता है ये बताना है। ट्रांजिशन एलिमेंट्स आप जानते होंगे डी ब्लॉक के एलिमेंट्स है। इसका जो कॉन्फ़िगरेशन होता है जनरली क्या होता है, N S N minus one D. Transition elements में ये जो जनरल कॉन्फ़िगरेशन है ये आपका लास्ट में आएगा। जैसे हम समझ लें यहाँ पे कोई ऑर्बिटल है उससे एक कम यहाँ पे ऑर्बिटल होगा। जैसे आप जानते होंगे four S and three D orbital. जैसे ही ट्रांजिशन एलिमेंट बॉन्ड फॉर्मेशन करने के टाइम इलेक्ट्रॉन लॉस करता है। इलेक्ट्रॉन लॉस दो तरह से करता है, पहले तो करता है मिनिमम इलेक्ट्रॉन लॉस, फिर एक होता है मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन लॉस करता है। मिनिमम लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होता है फोर एस ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन से होता है and maximum loss of electron जो होता है वो दोनों ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स को मिला के होता है, four S and three D orbital के इलेक्ट्रॉन्स को मिला के होता है। तो इसका सिंपल रीज़न है, जो लास्ट टू ऑर्बिटल है उसका एनर्जी डिफरेंस बहुत कम होता है और जैसे ही ट्रांजिशन एलिमेंट्स कंपाउंड्स का फॉर्मेशन करते हैं उसके लिए बॉन्ड फॉर्म करना होता है। तो बॉन्ड फॉर्म करने में दो तरह से इलेक्ट्रॉन लॉस होता है। तो मिनिमम लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन के कारण ये मिनिमम ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है and maximum loss of electron की वजह से ये मैक्सिमम ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। तो ये वेरिएशन ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट का रीज़न है। नेक्स्ट है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक 0.0005 मिनट इनवर्स है। इस अभिक्रिया का अर्धकाल समय निकालें। यानी फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का रेट कांस्टेंट 0.0005 मिनट इनवर्स है, तो हमें हाफ लाइफ निकालना है। तो इसका डायरेक्ट फार्मूला होता है half life of first order reaction का T half equal to 0.693 by rate constant. यहाँ पे रेट कांस्टेंट का वैल्यू दिया हुआ है, पुट कर देंगे 0.693 बाई 0.005। अगर नीचे हम 2 से मल्टीप्लाई कर दें तो सॉल्व करना आसान हो जाएगा। ऊपर भी 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स नाइन टू जा एट्टीन, एट कैरी वन, सिक्स टू जा ट्वेल्व, वन थर्टीन। नीचे क्या हो जाएगा, 0.001। यहाँ भी देख रहे हैं 3 डिजिट के बाद पॉइंट है, यहाँ भी 3 डिजिट के बाद पॉइंट है, तो ये पॉइंट पॉइंट कैंसिल हो जाएगा। क्या बचेगा, 1386 मिनट हाफ लाइफ पीरियड आएगा। नेक्स्ट है, कांच को अतिशीतित द्रव क्यों माना जाता है, यानी ग्लास को सुपर कूल्ड लिक्विड क्यों कहते हैं। तो आप जानते होंगे, सॉलिड स्टेट में पढ़े होंगे, ग्लास एक एमॉर्फस सॉलिड है। एमॉर्फस सॉलिड होता है जो सॉलिड एंड लिक्विड स्टेट के बीच में लाई करता हो। एमॉर्फस सॉलिड को हम स्यूडो सॉलिड भी कहते हैं, यानी झूठ का सॉलिड। तो यहाँ पे ग्लास को सुपर कूल्ड लिक्विड इसलिए कहते हैं क्यों, क्योंकि एमॉर्फस सॉलिड फ्लोइंग प्रॉपर्टी का होता है। जैसे ही एमॉर्फस सॉलिड को हीट करेंगे इसके पार्टिकल फ्लो होने लगते हैं लाइक विस्कस, जिसके कारण इसकी विस्कोसिटी हाई होती है। ये कंप्लीट मेल्ट नहीं होगा मगर विस्कस प्रॉपर्टी रखता है। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, प्रॉपर्टी फ्लोइंग प्रॉपर्टी होता, फ्लोइंग प्रॉपर्टी होता है, इसकी विस्कोसिटी हाई होती है।
नेक्स्ट है, क्या होता है जब एन ब्यूटाइल क्लोराइड को अल्कोहलिक के ओ एच के साथ प्रतिक्रिया कराया जाता है? तो यहाँ पे हमें बताना है एन ब्यूटाइल क्लोराइड को जब रिएक्शन करते हैं अल्कोहलिक के ओ एच के साथ तो क्या प्रोडक्ट मिलता है। तो यहाँ पे हम दोनों रिएक्शन बताएंगे, अल्कोहलिक के ओ एच के साथ एंड एक्वस के ओ एच के साथ। तो एन ब्यूटाइल क्लोराइड का मतलब क्या है, नॉर्मल ब्यूटाइल यानी चैन में होगा, ब्यूटाइल का मतलब चार कार्बन, इसमें क्लोरीन ऐड कर देंगे तो ब्यूटाइल क्लोराइड हो गया। इसको हमें रिएक्शन करना है अल्कोहलिक के ओ एच के साथ, तो, तो ये रिएक्शन जो होता है डीहाइड्रोहेलोजिनेशन रिएक्शन होता है। यानी डीहाइड्रो का मतलब क्या हुआ, वाटर निकलेगा, हेलोजिनेशन का मतलब क्या है, हेलोजन भी निकलेगा। तो इस रिएक्शन में होता है ये जो सेकेंड नंबर पे कार्बन है उसमें जो हाइड्रोजन है यहाँ से निकल जाएगा और फर्स्ट कार्बन से क्लोरीन निकलेगा। अगर के ओ एच को आयन में ब्रेक करें तो क्या आ जाएगा, के प्लस ओ एच माइनस। तो ओ एच माइनस के साथ एच जाएगा और के प्लस के साथ क्या जाएगा, यहाँ से सी एल माइनस जाएगा। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, डबल बॉन्ड प्लस के सी एल निकल जाएगा प्लस वाटर भी निकलेगा। तो ये बन गया क्या आपका, क्या हो जाएगा, ब्यूट वन इन। तो ये ब्यूटीन बन गया। तो अगर हम कोई एल्काइल क्लोराइड ले लेते हैं यहाँ पे, उसको कर रहे हैं, इसको रिएक्शन कर रहे हैं एक्वस के ओ एच के साथ, तो क्या मिल जाएगा, अल्कोहल मिल जाएगा। जितने कार्बन का होगा उतना कार्बन का अल्कोहल मिल जाएगा, यानी एल्काइल अल्कोहल। तो आप ये याद रखेंगे, अल्कोहलिक के ओ एच के केस में जो मेन प्रोडक्ट मिलता है एल्कीन मिलता है, और एक्वस के ओ एच के केस में जो मेन प्रोडक्ट मिलता है अल्कोहल मिलता है। नेक्स्ट है, मिथेनोइक अम्ल तथा इथेनोइक अम्ल में क्या अंतर है। तो हमें यहाँ पे डिफरेंस बताना है methanoic acid and ethanoic acid. तो पहले इसका हम केमिकल फार्मूला लिखेंगे। मिथेनोइक एसिड का क्या होता है, H C double O H. Ethanoic acid का क्या होता है, C H three C double O H. तो इसमें हमें डिफ्रेंशिएट करना है। तो पहले नेम के हिसाब से कर ले। इसका कॉमन नेम क्या होता है? फॉर्मिक एसिड। इसका कॉमन नेम होता है एसिटिक एसिड। अगर इसके सोर्स की बात करें कहाँ से आता है, फॉर्मिक एसिड जो नाम पड़ा है इसके सोर्स से, क्योंकि ये रेड एंट से आता है, लाल चींटी से। इसका एसिटिक एसिड नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इसका क्योंकि इसका मैक्सिमम जो सोर्स है विनेगर है, विनेगर से आता है। फिर अगर रिएक्शन की बात करें, रिएक्शन के बेसिस पे कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो फॉर्मिक एसिड टॉलेंस टेस्ट देता है, यानी silver Miller test and Fehling test देता है, क्योंकि इसमें एल्डिहाइडिक पार्ट है। अगर इसका स्ट्रक्चर खोले तो इस टाइप से आएगा। ये पार्ट जो है कॉमन है एल्डिहाइड में भी और फॉर्मिक एसिड में भी, मगर एसिटिक एसिड की बात करें तो इसमें ये पार्ट आपको नहीं मिलेगा। C H three C double bond O, यहाँ पे ओ एच आ जाता है। तो इसमें एल्डिहाइडिक पार्ट एब्सेंट होने के कारण ये टॉलेंस टेस्ट या फेलिंग टेस्ट दोनों में से कोई नहीं देता। अगर दोनों के एसिडिक कैरेक्टर की बात करें तो ये मोर एसिडिक है, ये लेस एसिडिक है। नेक्स्ट है, उत्कृष्ट गैसों की परमाणु त्रिज्या तुलनात्मक रूप से बड़ी होती है क्यों? यानी नोबल गैस का एटॉमिक रेडियस यानी एटॉमिक साइज लार्ज होता है क्यों? तो आप जानते होंगे इसका मेन रीज़न है स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन। इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में ऑक्टेट पूरा होता है, इसीलिए न ये इलेक्ट्रॉन लॉस करेगा न इलेक्ट्रॉन गेन करता है। जैसे हम हीलियम की बात करें, एटॉमिक नंबर दो होता है, तो इसको कैसे लिखते हैं, कॉन्फ़िगरेशन वन एस टू। तो ये तो क्या हो गया, न्यूक्लियस हो गया। ये पहला सेल है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, देख रहे हैं डोएट पूरा है। अगर नियॉन की बात करें, इसका टेन होता है एटॉमिक नंबर, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं one S two, two S two, two P six. तो देख रहे हैं पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन है, दूसरे सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, आठ इलेक्ट्रॉन आ रहा है। तो अगर इसका हम स्ट्रक्चर बनाएं, ऑर्बिटल स्ट्रक्चर, तो पहले सेल में कितना है, दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे सेल में कितना है, आठ इलेक्ट्रॉन।
इलेक्ट्रॉन हमेशा पेयर में फिल करते हैं। इलेक्ट्रॉन कंप्लीट है, ऑक्टेट पूरा है, तो इसको ना इलेक्ट्रॉन लूज करना होगा, इलेक्ट्रॉन गेन करना होगा, इसीलिए इसका साइज कांस्टेंट रहता है अदर एलिमेंट के एस्पेक्ट में। तो मेन इसका रीज़न क्या है? Noble gas having stable configuration and outermost shell are completely filled so that it can not loss और गेन इलेक्ट्रॉन। नेक्स्ट है, डिटॉल का मुख्य संघटक क्या है, यानी मेन कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ डिटॉल। तो डिटॉल के दो मेन कॉन्स्टिट्यूएंट हैं, पहला है क्लोरोजाइलिनॉल, दूसरा है अल्फा टर्पिनियोल। अगर दोनों के स्ट्रक्चर की बात करें तो क्लोरोजाइलिनॉल का स्ट्रक्चर जो होता है इस टाइप से होता है। ये बेंजीन रिंग है, यहाँ पे ओ एच अटैच है, फिर यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है, यहाँ पे क्लोरीन है, फिर यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है। तो ये हो गया क्लोरोजाइलिनॉल। दूसरा है अल्फा टर्पिनियोल, इसका स्ट्रक्चर है, ये भी रिंग शेप में है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, यहाँ पे मिथाइल ग्रुप, फिर यहाँ पे एक ब्रांच है, यहाँ पे कार्बन है, ये ओ एच है ग्रुप, फिर यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप है, फिर यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है। तो इसका नाम है अल्फा टर्पिनियोल। अब अल्फा नाम इसका क्यों पड़ा? क्योंकि यहाँ पे जिस कार्बन से ग्रुप अटैच है उस कार्बन का नेक्स्ट जो कार्बन है उस पर अल्फा हाइड्रोजन है। नेक्स्ट है, झाग प्लावन विधि से किस प्रकार के अयस्कों को सांद्रित किया जाता है, उदाहरण दे। यानी फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस के द्वारा किस टाइप के ओर्स को कंसंट्रेटेड किया जाता है, यानी प्यूरिफाई किया जाता है। तो फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस द्वारा हम कंसंट्रेट करते हैं सल्फाइड ओर्स को। सल्फाइड ओर्स लेड का, जिंक का एंड कॉपर का। तो लेड का सल्फाइड ओर क्या है? P B S. जिंक का सल्फाइड ओर क्या है? Z N S. कॉपर का सल्फाइड ओर कॉपर पाइराइट यानी C U F E S two, इसका नाम है कॉपर पाइराइट।
जिंक सल्फाइड ओर का नाम है जिंक ब्लेंड। फिर पीबीएस, गैलेना। तो आप समझ गए होंगे फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस द्वारा हम सल्फाइड ओर को कंसंट्रेट करते हैं। सो स्टूडेंट, हमने यहाँ पे टोटल शॉर्ट टाइप क्वेश्चन डिस्कस किए हैं with explanation and extra points. अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। And if any doubts regarding this questions then please comment your questions in the comment box. I try to reply your answer. Thanks for watching.